सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Car University की एक नई वीडियो में। आज आपके सामने है एक कमर्शियल गाड़ी जिसका नाम है Tata Ace Gold C N G plus. ये इसकी चाबी है, दो चाबियाँ इस तरह की मिल जाती है हमें, सिंपल चाबी मिलती है। और यह है इसका फ्रंट लुक। यही लुक कई सालों से चलता आ रहा है Tata Ace Gold में। एवरग्रीन लुक है इसका। फ्रंट में आप देख सकते हो गोल हेडलाइट्स मिल जाती है और दो इंडिकेटर उसके ऊपर ही हमें मिल जाते हैं। बहुत ही सिंपल और सोबर लुक है इसका। फ्रंट बम्पर भी इसका फुल्ली ब्लैक कलर में मिल जाता है। उसी के साथ दो रिफ्लेक्टर्स उसके साथ मिल जाते हैं जो कि वाइट कलर के साथ है, आप देख सकते हो। बीच में हमें टाटा का लोगो एंड ग्रिल मिल जाती है। उसके साथ ऊपर हमें दो वाइपर्स मिल जाते हैं। इसकी एक शोरूम प्राइस है छः लाख पैंतीस हज़ार रुपये। और हाँ, ये सीएनजी में है, इसमें डीजल का भी ऑप्शन है और पेट्रोल का भी ऑप्शन है, लेकिन ये सीएनजी में सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी बन जाती है। उसी के साथ इसमें थ्री सीएनजी टैंक्स लगे हुए हैं, मैं आपको आगे दिखाऊंगा वो। और उसी के साथ इसमें हमें फ्रंट सस्पेंशंस की बात करूँ तो वो है पैराबॉलिक लीव स्प्रिंग सस्पेंशंस, आप देख सकते हो यहाँ पर। बहुत ज़्यादा लो मेंटेनेंस कॉस्ट होती है इस सस्पेंशंस की। टाटा का लोगो यहाँ पर, एस की बैजिंग फ्रंट में भी और गोल्ड की बैजिंग यहाँ पर मिल जाती है। उसके साथ नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प सेटअप मिल जाता है इस हेडलाइट का। और सीएनजी की बैजिंग इस तरह से, और 24 four hour customer service assistance का अश्योरेंस देती है Tata Ace Gold के साथ। यह है इसकी लोडिंग कैपेसिटी, आप देख सकते हो। एम पी जी आई की बैजिंग यहाँ पर मिल जाती है, सी एन जी प्लस की यहाँ पर बैजिंग है डोर पे। और यह है इसका ओवरव्यू, आप देख सकते हो। फुल्ली मैनुअल एडजस्टेबल है ये, आपको बाहर से एडजस्ट करना पड़ता है। और ये आप साइड लुक देख लो एक बार इसका। इसके लोडिंग लिप के नीचे ही हमें थ्री सी एन जी टैंक्स मिल जाते हैं। टोटल 105 लीटर का इसकी कैपेसिटी है सीएनजी टैंक की। 18 के जी सी एन जी इसमें आ सकता है एक साथ। उसके साथ ही इसकी जो रेंज है वो 400 किलोमीटर तक हो जाती है। इसके डायमेंशंस के बारे में बात कर लेते हैं। इसकी लेंथ है चार हज़ार पचहत्तर एम एम की, इसकी विड्थ है पंद्रह सौ एम एम। टायर साइज़ की बात करूँ तो one forty five R twelve L T eight P R sections के इसमें टायर मिल जाते हैं आगे और पीछे। ये है इसके थ्री सिलेंडर्स सी एन जी के, आप देख सकते हो क्लियरली लोडिंग लिप के नीचे ही है। और बैटरी यहाँ पर मिल जाती है। और ये है इसके रियर सस्पेंशंस। रियर में हमें semi elliptical leaf spring suspensions मिल जाते हैं। सीएनजी प्रेशर आप यहाँ पर देख पाओगे कितना प्रेशर मिल रहा है। और यहाँ पे नॉब भी मिल जाती है ऑन ऑफ करने के लिए। और यह ऐसे ही फिल होगा सीएनजी। कुछ इस तरह से इसकी फ्यूल कैप मिल जाती है। ये ओपन होगी तो गाड़ी चालू नहीं हो सकती, ये एक सेफ्टी फीचर है इसमें। अगर मैं बात करूँ इसके लोडिंग कैपेसिटी की तो वो है 610 केजी।
610 केजी का इसका वेट कैपेसिटी है, लोड कैपेसिटी आप इसे बोल सकते हो। यहाँ पर इसकी टेल लाइट आप देख सकते हो, सिंपल टेल लाइट है, रिवर्स लाइट यहाँ पर मिल जाती है और सीएनजी की बैजिंग पीछे भी मिल जाती है। इस तरह इंजन की बैजिंग और ये है इसका स्पेयर व्हील, एग्जॉस्ट पाइप भी यहाँ पर मिल जाता है। ये है इसके rear suspensions, semi elliptical leaf spring suspensions आते हैं इसके रियर में। इसमें इलेक्ट्रिक वर्जन भी आता है, डीजल भी, पेट्रोल भी और सीएनजी भी, सारे तरह के वर्जन्स अवेलेबल है एस गोल्ड के साथ। तो यहाँ पर हमें रियर के लिए ग्लास एरिया मिल जाता है, सीएनजी प्लस की बैजिंग इस साइड भी मिल जाती है। यह है इसका फ्रंट लुक। यहाँ पर इसके सीएनजी टैंक्स आप देख सकते हो, 105 लीटर का कैपेसिटी है टैंक्स का और लगभग 18 केजी सीएनजी आता है इसमें। और ये इसका 700 सीसी का two cylinder CNG engine, exhaust pipe हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इंजन की पावर की बात करूँ तो वो लगभग 26 बीएचपी प्रोड्यूस करता है 51 एनएम टॉर्क के साथ।
51
चलिए डाला खोल के दिखाता हूँ मैं आपको। इस तरह से ये दो क्लिप्स ओपन हो जाती है, इससे ओपन हो जाता है इसका डाला। मारुति सुजुकी कैरी जो गाड़ी है उससे भी बड़ा इसका पीछे वाला डाला है और इसमें हमें mileage भी अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। लगभग 21.4 के एम पी एल की mileage हमें इसमें देखने को मिल जाती है। 21.4 किलोमीटर पर के जी के हिसाब से ये mileage होती है। और ये इसका फ्रंट डोर आप देख सकते हो, ब्लैक कलर का, और मैनुअली आपको विंडो ओपन करनी पड़ेगी, पावर विंडोज़ इसमें नहीं आती।
पूरा
Door handle and door opener यहाँ पर मिल जाता है। टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन यहाँ पर मिल जाती है। उसी के साथ ये है इसकी ड्राइवर साइड सीट, ये हाइट एडजस्टेबल नहीं है और हेडरेस्ट भी इसमें अवेलेबल नहीं है। आपको सिंपली ये रिक्लाइनर भी नहीं मिलती, सिंपली आपको ये आगे पीछे स्लाइडिंग सीट्स मिल जाती है। आप देख सकते हो इस तरह ये स्लाइड होती है, उससे पीछे हमें जैक मिल जाता है और थोड़ी बहुत स्पेस मिल जाती है। इस तरह ये विंडो मिल जाती है पीछे देखने के लिए। फायर एक्सटिंग्विशर मिल जाता है। और आप देख पाओगे इसका डैशबोर्ड और स्टीयरिंग व्हील बहुत ही सिंपल इसका स्टीयरिंग व्हील है, जैसे पुराने ज़माने में से चलता आ रहा है इसका स्टीयरिंग व्हील वैसा ही मिल जाता है। और ये इसका चाबी लगाने की जगह, इस तरह हॉर्न मिल जाता है। ये तीन पेडल्स और हेडलाइट लेवलिंग के लिए बटन है। सीट बेल्ट लगाने के लिए जगह और सीट बेल्ट इसमें आती है। सिंपल रूफ है ऊपर। ये है इसका five speed manual gear box reverse gear के साथ। हैंड ब्रेक मिल जाता है इसमें। लॉकेबल ग्लो बॉक्स है यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वगैरह रखने के लिए। म्यूजिक सिस्टम लगाने के लिए जगह और चार्जिंग के लिए यूएसबी आउटलेट है। यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिल जाती है इंजन की।
कुछ इस तरह का डैशबोर्ड डिज़ाइन है इसका। ऊपर हैंडल एंड आईआरवीएम मिल जाता है, लाइट्स मिल जाती है। यहाँ पर टिकट होल्डर है, gear information and steering wheel आप देख सकते हो। यहाँ पर हेडलाइट का बटन और वाइपर का स्विच यहाँ पर मिल जाता है। ये इसका digital instrument cluster. 80 kilometre per hour की इसकी टॉप स्पीड है। सीएनजी का फ्यूल गेज वगैरह आप यहीं से देख पाओगे कितना सीएनजी आपके पास बचा है और किलोमीटर्स भी इसमें शो होंगे। उसी के साथ टाइम भी आपको दिखाने वाला है और वार्निंग लाइट्स भी आपको यहीं पर शो होने वाली है। और फुल्ली डिजिटली आपको इसका स्पीडोमीटर दिखने वाला है। मैं आपको एक बार इसका इंजन दिखा दूँ और बता दूँ इंजन स्पेसिफिकेशंस। इस तरह इसका इंजन दिखता है। को पैसेंजर साइड सीट ओपन हो जाती है, उसके नीचे इंजन मिल जाता है। यह है 700 सीसी का इंजन जो लगभग 26 bhp produce करता है 51 Nm torque के साथ। 24 की mileage आपको निकाल के देगा सीएनजी के साथ। और दो सिलेंडर इंजन है ये। बहुत ही लो मेंटेनेंस कॉस्ट है इसकी। कहीं पे भी इसकी सर्विसिंग और लो मेंटेनेंस होने के कारण ये कहीं पे भी कम कीमत में इजीली रिपेयर हो जाता है। अब साइड बाय साइड कंपेयर कर लेते हैं मारुति की सुपर कैरी सीएनजी के साथ टाटा की एस गोल्ड सीएनजी प्लस को। तो आप देख सकते हो दोनों में कितना डिफरेंस है डिज़ाइन के मामले में, और हाइट भी सुपर कैरी की थोड़ी सी ज़्यादा है, माइनर डिफरेंस है। और ये है इसकी सीएनजी टैंक्स आप देख सकते हो, और यहाँ पर सुपर कैरी के टैंक्स आप देख सकते हो। यहाँ पर हमें दो टैंक्स देखने को मिल जाते हैं, लेकिन Tata Ace Gold में तीन टैंक्स है, तो ज़्यादा रेंज हमें मिल जाती है। उसी के साथ 70 लीटर हमें टैंक कैपेसिटी मिलती है सुपर कैरी में, और 105 लीटर की टैंक कैपेसिटी हमें Tata Ace Gold में मिल जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो हाई मेंटेनेंस वाले सस्पेंशन है वो सुपर कैरी में लगे हैं, और लो मेंटेनेंस वाले जो सस्पेंशन है वो हमें एस गोल्ड में देखने को मिल जाते हैं। इनकी मेंटेनेंस कॉस्ट है वो कम होती है, तो वो वाले सस्पेंशन हमें इसमें एस गोल्ड में देखने को मिल जाते हैं। उसी के साथ इंजन की बात करें तो इंजन हमें सुपर कैरी में बड़ा और रिफाइंड इंजन देखने को मिल जाता है। मारुति की सुपर कैरी में हमें 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर मिलता है जो कि 62 bhp produce करता है। ये एक रिफाइंड इंजन है और mileage भी 23 के एम पी एल की देता है। लेकिन जो एस गोल्ड वाला इंजन है वो सिर्फ 700 सीसी का है और दो सिलेंडर के साथ है, और mileage हमें इसमें ज़्यादा मिलती है 24 के एम पी एल की। दोनों का इंटीरियर आप देख सकते हो side by side. Super Carry की प्राइस स्टार्ट होती है five lakh eighty three thousand से छः लाख पैंतीस हज़ार एस गोल्ड की।